इस तरह से सिक्षण संसानों पर हमला हो रहा है एक तरफ कुछ लोग उनवर्सिटी को तोड़ने की बात कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोग इंक्लूसिव इंडिया के नाम पर लोगों को एक साथ जोनने की बात कर रहे हैं इसलिए मैं हमका शुक्री आदा करती हैं बहुत देर से सुबा की सेशन से लोगों को सुन रहे हैं सुनके काफी अच्छा लगा उत्तरप्रदेश जैसे जगाओं पे तो ये सारी चीज़े सुनने को मिलती नहीं कहने को तो हम बहुत पॉलिटिकली अक्टिफ लोग हैं कहा जाता है कि बिहार और उत्तरप्रदेश के लोग सबसे ज़्यादा पॉलिटिकल होते हैं पुलिटिकल होते हैं लेकिन थोड़ी आइडिलिजिकल नहीं होते हैं इसलिए हम लोगों को जरुवत होती है कि दिल्ली आकर कि कम से कम इस सारे ज्यान को लेकर कि उत्तरप्रदेश जाए और वहां के लोगों को बताएं जाकर कि देखी भाई साथ मुक्तर वर्देश के जो अपसाथ हो रहा है, वो दिल्ली में भी हो रहा है, लेकिन उसको डील करने का तरीका लगी, एक बात जो निकल कर आती है, कि लोईया ने एक नारा दिया था, दवा पढ़ाई मुफ्ती हो, रोटी कपड़ा सस्ती हो, आज लड़ाई इन चार चीजों के लिए है, आप ये देखिये, कि जब हम बात करते हैं तो हम ढेन सारी बात करते हैं, लेकिन उन बातों में सिक्षा, रोजगार, सुरक्षा, स्वास्त नहीं होता है, आज सवाल ये मनता है, कि पत्मा मती चलनी चाहिए या नहीं चाहिए, सवाल ये, सवाल ये नहीं है कि एक गरीव आगनी जब बीमार हो जाता है उसका बच्चा पनी पढ़ाई छोड़ करके घर से निकल करके एक काम करने जाता है और पूरा घर उस स्वास्त के लिए वेक्ति के लिए बरबाद हो जाता है हम सवास्त बे कभी बात नहीं करते आज हमारा टॉपिक है सिक्षा बहुत मेख़पूर्ट बात है जो हम सिक्षा की बात करते हैं तो मोदीरीजीम की बात चुकि चार साल ऐसे गुजरे हैं कि किसी के जेल में गुजरे हैं तो किसी ये के युनिवर्सिटी क्यांपस में धर्ना करते गुजरे हैं। क्लासों में जब पढ़ने जाते हैं तो एक धंटा मिलता है। अब एक धंटे में सवाल ये रहता है कि कितनी जल्दी इस सुलेवस को खतम किया जाए क्योंकि अगर बाहर लड़ने नहीं जाएंगी तो ये सुलेवस ही खतम हो जाएगा और हमें पढ़ने का मौका नहीं जाएगा। तो उस छात्रों के उपर एक बड़ी फिम्मेदारी है। आप ये देखिए कि जब हम उच्छी सिक्षा चंस्तानों की बात करते हैं वहीं रोस्ट्य सिस्टम की हम बात कर रहे हैं। रोस्ट्य सिस्टम एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन उससे पहरी आप ये देखिए कि प्रात्मिक विद्यालों में पढ़ने वारे लोग सबसे जादा दरित वर्थ से आते हैं। सबसे जादा आदिवासी होते हैं। सबसे जादा पिछुड़े होते हैं। वो लोग जब प्रात्मिक विद्याले में पढ़ने जाते हैं, तो आप इस सिक्षा के नाम पर उनके साथ मजाग किया जाता है. आज इस देश में दो तरह की सिक्षा विवस्ता है, एक तरफ कॉर्मेंट एजुकेटड लोग हैं, जो वेट आई बेट अगा के एक तब मिंटेन रहते हैं, और एक तरह वो बच्चा है, जो बैट में अपनी किताबों के साथ थागी ले करके जाता है, और सोचता है कि कुछ नहीं मिलेगा, अठीक मास्टर साथ पढ़ाएं और नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन एक वक्त का खाना नसील हो जाएगा, आज ये हाल हो गया है, आप देखे कि जब गरीब लोग, मेरी तरफ बहुत सारे कॉर्मेंट स्कूल हैं, वहाँ पर जब गरीब किसी तरह से मज़ू पढ़ाने के लिए किसी कॉर्मेंट स्कूल में जाते हैं, तो उनसे बोला जाता है कि देखे, आपकी सैलरी कितनी इंटर्व्यू के नाम में पूछा जाता है, आप कहां रहते हैं, आप कौन से पॉश इलाके में रहते हैं, थोड़ा ये जानने हैं, आप I.S.P.C.S. हैं कि आप क्या है ये मालूम करिया जाए, क्योंकि अगर गरीब घर का बच्चा हमारे स्कूल में पढ़ने आएगा, तो हमारे स्कूल का महौल खरब हो जाएगा, वो घर की गलताते सीख के आएगा, और गाली गरोच करेगा स्कूल के अंदर, आज आपी देखे, कि सरकार भी वह काम कर रही है, जो ये प्राइवेट संस्थान करते हैं, प्राइवेट संस्थान बच्चों को सिखाना पढ़ाना नहीं चाहते हैं, वो नहीं चाहते हैं, कि कोई गरीब का बच्चा पढ़ लिख करके, किसी बड़ी कमपनी का मालिक बन जाए, वो ये नहीं चाहते हैं, कि क किसी गरीब का बच्चा साइंटिस्ट बन जाए तो ग्लोलाइजिशन और ऐसे लोग जो अंतरश्री लेवल पर भारस से सस्ति पैसे में श्रमक पाते हैं वो कहां से पाएंगे अगर गरीब का बच्चा पढ़ लेगा, तो सबसे इदर में मजदूरी कौन करेगा, अम्बानी और अडानी का बेटा तो नहीं करेगा, मैं इतनी बात बली बात दोर से जाती हूँ, हम यह देखते हैं कि कैमपस के अंदर, सबसे अनोखी बात यह है, कि जब हम लोग दिल्ली घुझे हैं, दिल्ली को सुनते और समझते रहते हैं, डीयो में क्या हुआ है, जेनियो में क्या हुआ। सारे चीजाँ से भर हूर रहते हैं, लेकिन हम लोग सिर्फ सेंट्रल ही इनवस्टिए होजाते हैं, हम कभी यह नहीं देखते हैं , हमारा कोई साथी जो बलिया पढ़ पड़ रहा है और नहीं पड़ पड़ जब अफीस म्रंदी का अंदोलन हम लपनोव श्विद्याले में चला रहे होते हैं तो उस पर किसी की नदर कभी नहीं जाती है क्योंकि शाइद लपनोव श्विद्याले इतना बड़ा इशुख है नहीं लोगों के लिए जब लगनव शुद्धाले के अंदर हम यह देखते हैं छारत्रों के बीच में लगातार जा रहे होते हैं और मालूप पड़ता है कि जितने RSS की कारिक्रम हो रहे हैं तो 2017 के बाद से ये सारे कारिक्रम एकेडेमिक्स के पैसे से बच्चों से लिए जा रहे हैं और बच्चों की जा रही होती है दूसरी तरफ उनी पैसों से RSS का कारिक्रम आयोजित किया जा रहा होता है उन सारे मोमेंट्स पर लोगों की नजर तर पड़ती है जब लगनों विश्विद्धाले के छात्र ये सपना नेक लेते हैं कि जिस विश्विद्धाले के अंदर गरीब किसार मज जिसने नहीं पाएंगे और ये चात्र की ताकत होती है जो आपके सिक्षा के लिए अपने रोजगार के लिए अपने अधिकार के लिए साथ को लड़ते हैं एक महीना हम लोग जेल रहते हैं हाला कि ये सरकार बड़ी इंट्रस्टिक सरकार है जेल भीट पेज कर अभी तक उसे सिक्षा के ही लड़ रहे थे जेल जाने के बात मालूम चलता है कि जेल के अंदर तो बड़े निर्दोश लोग भी रह रहे हैं अब सिक्षा के साथ कैसे इंदलितों और पिछुड की लड़ाई भी इनको जेल से बात निकालने की लड़ाई भी कैसे लड़ी जाए ये सबी विश्वित तैलों में RSS की कृपा से कुछ कुलपती बन रहे हैं इसे लफनो विश्वित तैलों में भी S.P. Singh Mohadeg कुलपती है जिरों में आने के बाद सिक्षा में कुछ किया हो ना किया हो कि S.P. Singh Mohadeg जब ही बात करते हैं तो हम उनसे कुछ बोलते हैं उससे पहले ही कहते है माडम आप इधान सब हमें बात नहीं कर रहे हैं ऐसा करिए कि आप लोगों की जगा सड़क पर हैं सड़क पर जाकर क्या कर लड़िए तो हम लोगों ने यह साबित कर दिया कि S.P. आप ऐसा करिए ठापरों को उभारने का काम करिए और हम लोग अपनी सिक्षा रवस्ता को बचाने का काम करेंगे समय बहुत कम है ऐसा लग रहा है कि वह सब भी शुरू किया है और सबसे बड़ा जो इस सवाल है सवाल ये है कि लफनो पर शुद्ध डले के अंतर सावर्कर क्रिक इस थापना की जारे है हमारे वी- narrator महुदय के कहा हिए सावर्कर के मूलियों को सावर्कर के भारत की नींतियों को जानने का यह अअशर है और हम यह चाहते हैं कि इसके शुरुवात लखनों शुविद्याले से हो, ठीक उसी तरह जैसे ही चाहते हैं कि इसलामी टेररिस्ट के बारे में जेनियों में पढ़ा जाए, वैसे ही यह किसी और तरह का टेररिस्ट में नाम नहीं होगी, उसका यह चाहते हैं टेरर लखनों मुझे यह डर लगता है मैं यह देखती हूं कि जब बीएच्चू का सवाल आता है तो बीएच्चू के मुवमेंट को बहुत बड़ी तरह से देखा जाता है उससे पहले लाइब्रेरी का सवाल था आज आप देखिए जब आप मोईबू सवालों के लिए लड़ते हैं तो आ किसी आइटी प्रूफ नहीं किया जाता है और सबसे बड़ा हमला अगर उनके विश्विध्याले पे होता है तो वहां पे जो 50% दरितों को रिजर्वेशन मिल रहा है जब से यह सरकार बनी है उस रिजर्वेशन के पीछे पड़ी हुए और लगतार ही उस रिजर्वेशन क जाता है तो उसमें सवाल आता है कि मनों एक पहले भारतिये ग्लोड़ाइशन ठिंग करके इसका जड़ा आप फ्विवरन दीजिए जब इसी सहाब के पास चाहिए तो वो कहते हैं कि देकि चोमीत खाने से लड़किये एकसाइट हो जाती है तो यह उत्र प्रूदेश का हा प्रूदेश जारी करते हैं और उसमें लिखते हैं कि योगे आधितना तो धर्म का प्रतीख हैं और आपने इनका पुद्वा जला करके धर्म का आपने अपमान कर गया है किस तरह से कमणल किया जा रहा है मामले को आपको मैं कहा रही है यूपी वालों को मौका नहीं मिरता इसलिए दो-दो मिनट जड़े मैं अपनी बात को बन दो मिनट पर समात कर रही हूँ कि देखिये बात यह है कि बीजेपी लगतार बीजेपी से पहले भी बहुत सारी सिक्षन देती थी लेकिन इस सरकार उस सरकार में एक अंतर होता है वो सरकार जो पहले थी वो कम से कम बा बात को रखने की आजादी देती थी लेकिन ये सरकार इतनी जादा निकम्मी है खुद देश द्रोही है खुद गदारी का इतिहास से लैस है इसलिए वो चाहती है कि इस देश के लोग इस देश के छात्र इस देश के नौजवान सिर्फ और सिर्फ गदारी के इतिहास को प परिवर्तन को कोई रोक नहीं सकता लेकिन यह जो न्यू इंडिया मोधी जी के जो सपनों का भारत है जिसमें जुनाया की हत्या कर दी जाती है अक्यार की घर में गुस्थ के उसको पीट-पीट के मार दिया जाता है जहां नजीर को क्यांपस से गायब कर दिया लाता है रोही दखिये आंतीम बात रहा है कि छात्रों की जिब्मेदारी है कि उनको अपनी बात को रखना है और लोया जी के इस कथ़र को जीवन भरयाद रखिएगा कि जब सड़के सूनी हो जाएगी तो यह संसे अवारा हो जाएगी और यह जो छात्रे है चात्र सवाल होता है और जब वो आवन निस चीप लगटे, इस यहां को बादो तो नो चाज़ आवे, विचिमा से विए लो और कि उन्म उन्मुनावाँ!